So guys welcome back to micro classes. हमारी मेरठ यूनिवर्सिटी और सहारनपुर यूनिवर्सिटी की B.Ed 2nd year की क्लासेस चल रही है। आज का हमारा सब्जेक्ट है Creating an inclusive school. इस सब्जेक्ट की है टेंथ क्लास है। आज का हमारा टॉपिक है मंदबुद्धि बालक, Mentally Retarted Children, जिन्हें हम आम भाषा में पागल बालक भी बोलते हैं। तो मंदबुद्धि बालक कौन होते हैं, कितने प्रकार के होते हैं, उनकी क्या समस्याएं होती हैं, शॉर्ट क्वेश्चन में ये क्वेश्चन आपके पेपर में आता है, इंपॉर्टेंट है, शॉर्ट में आता है, उसी के अनुरूप हम पढ़ेंगे। तो आज का हमारा टॉपिक है मंदबुद्धि बालक। ये इस तरह से भी आपके पेपर में पूछा जा सकता है, मानसिक मंदन किसे कहते हैं, या मानसिक रूप से मंदित बालक किसे कहते हैं, या मानसिक रूप से पिछड़े बालक किसे कहते हैं। तो अलग-अलग शब्दों में आपके पेपर में ये क्वेश्चन आ सकता है, थोड़ा ध्यान से इसे पढ़ लेना। एक और बात थोड़ा ध्यान रखना, अगर आपके पेपर में पिछड़े बालक आता है कि पिछड़े बालक कौन होते हैं, तो वो शैक्षिक रूप से पिछड़े बालक होता है, मानसिक रूप से पिछड़े बालक नहीं होता। तो अगर आपके पेपर में पिछड़े बालक लिखा हुआ आएगा और मानसिक रूप से पिछड़ा बालक है तब मंदबुद्धि बालक है। अगर ये नहीं लिखा हुआ तो वो दूसरा टॉपिक है जिसे हम नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे, ये ध्यान रखना। तो थोड़ा कंफ्यूजन पैदा हो जाती है, इसी वजह से मैं इंग्लिश में लिख रहा हूँ, पेपर में भी आपको इंग्लिश में लिखा हुआ आता है, आप वहाँ पर भी पढ़ सकते हैं, Mentally Retarted Children या Mental Retardation. तो ये रिटार्डेशन या रिटार्टेड आपको देखने को मिलेगा। अब इनकी बात करते हैं, मंदबुद्धि बालक कौन होते हैं। देखो, मंदबुद्धि बालक वे बालक होते हैं जो मानसिक रूप से पूरी तरह से विकसित नहीं हो पाते, जिनकी बुद्धि का कम विकास होता है। आसान भाषा में हम इन्हें पागल कह देते हैं, ये कह देते हैं कि यह कम बुद्धि वाला है, इसकी बुद्धि का पूरा विकास नहीं हुआ है, इसमें बुद्धि कम है, दिमाग थोड़ा सा कम है इसमें, तो ये कह देते हैं हम। नॉर्मली हम इन्हें पागल कहकर बुला देते हैं कि ये पागल है, थोड़ा इससे बचकर रहो या ध्यान रखना पड़ेगा हमें इसका थोड़ा सा। तो इतना ही काफ़ी आप आसानी से समझ पाए होंगे मंदबुद्धि बालक कौन होते हैं। इन बालकों की बुद्धि का पूरा विकास नहीं हो पाता, ये अपने काम भी नहीं कर पाते, दैनिक कार्य जो इनके खाना खाना, कपड़े पहनना वगैरह, उसमें भी इन्हें देख रेख की ज़रूरत पड़ती है। कहीं बाहर रोड पे चले जाएं तो इनकी देख रेख करनी पड़ती है, हमें एक्सीडेंट ना हो जाए। अगर क्लास में आपके सामने कोई मंदबुद्धि बालक आया है शिक्षा प्राप्त करने के लिए, तो आपको विशेष ध्यान रखना पड़ता है, क्योंकि बार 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 बताने पर भी ये किसी तथ्य को नहीं समझते, इनको हमें किसी कार्य को करके सिखाना पड़ता है। ये होते हैं हमारे मंदबुद्धि बालक, इनकी बुद्धि कम होती है थोड़ा सा। अब मंदबुद्धि बालकों से तात्पर्य ऐसे बालकों से है जिनकी शारीरिक या मानसिक रोगों के कारण बुद्धि का पूरा विकास नहीं हो पाता। वही बात है, इनकी बुद्धि अविकसित रह जाती है, बुद्धि कम रह जाती है इनमें। ये बालक मानसिक रूप से इतने पिछड़े हुए होते हैं कि कक्षा में दिए गए निर्देशों को भी आसानी से नहीं समझ पाते हैं। इन बालकों का जो बुद्धि लब्धांक, बुद्धि लब्धि I Q होता है वो सत्तर से कम होता है। तो मंदबुद्धि बालकों का जो I Q होता है वो जीरो से सत्तर होता है, सत्तर से कम मतलब सिक्सटी नाइन, इनका जीरो से सिक्सटी नाइन होता है। कहीं कहीं पर आपको सत्तर भी देखने को मिलेगा, कहीं कहीं पर आपको पिछहत्तर भी देखने को मिलेगा। जीरो से सत्तर या जीरो से पिछहत्तर कुछ भी आप लिख सकते हैं, पेपर में गलत नहीं होता, क्योंकि अलग-अलग मनोवैज्ञानिकों ने अलग-अलग कहा है, लेकिन हम जीरो से सिक्सटी नाइन मानते हैं ज़्यादातर। तो मंदबुद्धि बालकों का जो I Q level होता है बुद्धि लब्धि वो जीरो से सिक्सटी नाइन होती है। अब आप कह सकते हैं कि जिस बालक में बिल्कुल भी बुद्धि नहीं है उसे भी हम मंद बुद्धि, अल्प बुद्धि बोलते हैं या मानसिक रूप से पिछड़ा बोलते हैं। इन्हें सामान्य अक्षरों को भी पढ़ने में समस्या होती है। कुछ बालक तो ऐसे होते हैं जिन्हें खाना खाने तथा कपड़े पहनने में भी दूसरे व्यक्ति की आवश्यकता होती है। साथ ही निरंतर इनकी हमें देखरेख भी करनी पड़ती है। ये बालक साधारणतः समाज में अपना समायोजन नहीं कर पाते आसानी से, इसी वजह से इन्हें विशेष शिक्षा की विशेष विद्यालयों में भेजने की आवश्यकता होती है। अब आप समझ पाए मंदबुद्धि बालक कौन होते हैं? ऐसे बालक जिनकी बुद्धि का पूरा विकास नहीं हो पाता, बुद्धि कम रह जाती है उनमें, उन बालकों को हम मंदबुद्धि बालक कहकर पुकारते हैं। इस तरह के बालक होते हैं ये। इनका, इनको आप अवलोकन के द्वारा ही पहचान सकते हैं। आप इन्हें देखेंगे तो इनका शरीर की आकृति ठीक नहीं होगी, जबड़ा वगैरह, चेहरा वगैरह, गर्दन मुड़ी हुई होगी, सब सही आकृति में नहीं होंगे, तो आप पहचान सकते हैं कि यह बालक मंदबुद्धि है या नहीं। दो डेफिनेशन यहाँ पर लिखी हुई है, आप कोई भी शॉर्ट में आता है तो आप एक लिख सकते हैं या फिर दोनों भी लिख सकते हैं। बेंडा के शब्दों में एक मानसिक दोष वाला सा बालक वह है जो अपने आप को तथा अपने क्रियाकलापों को व्यवस्थित करने में असमर्थ रहता है, उसे यह सब सिखाना पड़ता है तथा जिसको स्वयं के और समुदाय के कल्याण के लिए निरीक्षण, नियंत्रण और देखभाल की आवश्यकता होती है। थोड़ा टफ लगी होगी आपको, लेकिन बहुत ईजी और बहुत अच्छी डेफिनेशन है बेंडा की। तो इन्होंने क्या कहा है, मानसिक दोष वाला बालक मतलब मंदबुद्धि बालक वह है जो अपने आप को, अपनी क्रियाओं को, मतलब जो खुद की क्रियाओं को भी व्यवस्थित नहीं रख पाता, खुद के काम भी नहीं कर पाता है, और उसे खुद के और समुदाय के, समाज के कल्याण के लिए निरीक्षण की आवश्यकता होती है। मतलब ऐसा बालक जो खुद की क्रियाओं पर भी नियंत्रण नहीं रख पा रहा है और हमें उसकी देखरेख करनी पड़ रही है, ऐसा बालक हमारा मंदबुद्धि बालक है। तो ये अच्छी परिभाषा है। क्रो एंड क्रो की आसान परिभाषा है, ऐसे बालक जिनका आईक्यू लेवल सत्तर से कम होता है मंदबुद्धि बालक कहलाते हैं। तो आसान सी एक बार में आपको याद हो जाएगी। अब इनके बारे में पढ़ते हैं कि मंदबुद्धि बालक कितने प्रकार के होते हैं। देखो, मंदबुद्धि बालकों का जो आईक्यू होता है वो जीरो से सिक्सटी नाइन होता है, जीरो से सिक्सटी नाइन। अब इस आईक्यू के द्वारा अगर हम इन बालकों का विभाजन करें आईक्यू के आधार पर, तब हमें तीन प्रकार प्राप्त होते हैं इन बालकों के, मंदबुद्धि बालकों के। पहला तो होता है हमारा पचास से सिक्सटी नाइन, पचास से सिक्सटी नाइन आईक्यू वाले बालकों को हम एक कैटेगरी में डाल सकते हैं। दूसरा होता है हमारा पच्चीस से फोर्टी नाइन, तीसरा होता है हमारा जीरो से ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर। इनको याद रखने के लिए आप इनका मिड पॉइंट याद रख सकते हैं, जीरो, पच्चीस, पचास और सत्तर, यहाँ के आसपास इनका आईक्यू लेवल होता है, क्योंकि अलग अलग मनोवैज्ञानिकों ने अलग अलग दिया है। तो ये बालक हमने एक कैटेगरी में रखे, ये बालक हमने एक कैटेगरी में रखे, ये बालक हमने एक कैटेगरी में रखे। इस तरह हमें मंदबुद्धि बालकों के तीन प्रकार प्राप्त हो जाते हैं। अब उनके बारे में हम पढ़ते हैं। सबसे पहला प्रकार है हमारा मूर्ख बुद्धि, जिसे हम मोरोन्स बोलते हैं। इन बालकों की बुद्धि लब्धि पचास से सिक्सटी नाइन होती है, फिफ्टी टू सिक्सटी नाइन होती है। ये अलग अलग किताबों में आपको अलग अलग मिल जाएगा। किसी में आपको पचास से सेवेंटी मिल सकता है, किसी में आपको पचास से सेवेंटी फाइव मिल सकता है। तो अलग अलग मनोवैज्ञानिकों ने अलग अलग कहा है, तो अलग अलग किताब वालों ने अलग अलग छाप दिया, लेकिन हम पचास से सिक्सटी नाइन मानते हैं मोस्टली।
जो मूर्ख बुद्धि बालक हैं वे मंदबुद्धि बालकों में भी थोड़ा कम मंदबुद्धि होते हैं, मतलब ठीक ठाक होते हैं, अपना काम ठीक ठाक कर लेते हैं, मंदबुद्धि बच्चों में भी अच्छे होते हैं। इन बालकों की बुद्धिलब्धि 50 से उनहत्तर होती है। इन बालकों को शिक्षणीय बालक एजुकेटेबल चिल्ड्रन कहा जाता है। अब देखो, इन बालकों को एजुकेटेबल चिल्ड्रन कहा जाता है क्योंकि इन बालकों को हम शिक्षा दे सकते हैं, एजुकेशन दे सकते हैं, इस वजह से हम इन बालकों को एजुकेटेबल चिल्ड्रन बोलते हैं। ये वेरी शॉर्ट में आ जाता है। एजुकेटेबल चिल्ड्रन कौन होते हैं और उनका आईक्यू कितना होता है। क्यों बोलते हैं हम इन बालकों का एजुकेटेबल चिल्ड्रन? क्योंकि इन बालकों को शिक्षा प्रदान की जाती है, लेकिन ये अधिक से अधिक कक्षा पाँच ही पढ़ पाते हैं, इन्हें अपना दैनिक कार्य करने में कोई समस्या नहीं होती। तो जो मूर्ख बुद्धि बालक होते हैं, मोरोन्स होते हैं, उन बालकों को हम शिक्षा प्रदान कर सकते हैं, थोड़ा बहुत लैंग्वेज वगैरह का ज्ञान दे सकते हैं, लिखने पढ़ने का ज्ञान दे सकते हैं। ये ज़्यादा से ज़्यादा कक्षा पाँच ही पास कर पाते हैं, लेकिन ये अपना दैनिक कार्य कर लेते हैं, कपड़े पहनना, खाना खाना वगैरह, इन्हें ज़्यादा देख रेख की ज़रूरत नहीं होती। इन्हें हम एजुकेटेबल चिल्ड्रन बोलते हैं। नेक्स्ट है हमारा मूढ़ बुद्धि, जिसे हम इम्बेसाइल बोलते हैं। ये थोड़ा और ज़्यादा मंदबुद्धि होते हैं। इन बालकों की बुद्धिलब्धि 25 से उनचास होती है। इन बालकों को हम प्रशिक्षणीय बालक, ट्रेनेबल चिल्ड्रन बोलते हैं। ट्रेनेबल चिल्ड्रन क्यों बोलते हैं? क्योंकि इन बालकों को हम एजुकेशन नहीं दे सकते, लेकिन ट्रेनिंग दे सकते हैं। पढ़ा नहीं सकते, लेकिन छोटे मोटे काम की ट्रेनिंग दे सकते हैं, जैसे घर की साफ सफाई करना, झाड़ू लगाना, या कोई मशीन चल रही है उस पर कोई सामान इधर से उधर उठाकर रखना किसी कंपनी में, इस तरह से एक फिक्स ट्रेनिंग दे सकते हैं हम इन्हें। ये बालक बिना दिमाग लगाए उस कार्य को करते रहेंगे, इस वजह से हम इन बालकों को ट्रेनेबल चिल्ड्रन बोलते हैं। ये अच्छा है, वेरी शॉर्ट में ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यूपी टेट और सी टेट में तो बार बार पूछा जाता है ये क्वेश्चन यहाँ से। इन बालकों को शिक्षा प्रदान नहीं की जा सकती, लेकिन हम प्रशिक्षण प्रदान कर सकते हैं। इन बालकों को अपना दैनिक कार्य करने में देखभाल की जरूरत होती है। ये बालक कपड़े पहन लेते हैं, खाना खा लेते हैं स्वयं, लेकिन हमें देखभाल करनी पड़ती है, इन्हें देना पड़ता है खाना या कपड़े देने पड़ते हैं। चप्पल उल्टी हो जाती है, थोड़ा बताना पड़ता है इन्हें कि इसको सीधा कर लो। तो इन बालकों की हमें देख रेख करनी पड़ती है, लेकिन ये काम खुद कर लेते हैं। तीसरे होते हैं हमारे जड़ बुद्धि, इडियट्स। ये मंद बुद्धि में सबसे ज़्यादा मंद बुद्धि होते हैं, इनमें बिल्कुल भी बुद्धि का विकास नहीं हो पाता। ये पूरी तरह से निर्भर होते हैं दूसरों पर, कोई भी काम स्वयं नहीं कर पाते हैं। यह मानसिक मंदन का न्यूनतम स्तर होता है। इन बालकों की जो बुद्धि लब्धि होती है वो जीरो से चौबीस होती है। अब आप समझ सकते हैं, अगर किसी बालक में बिल्कुल ही बुद्धि नहीं है, वह भी हमारा जड़ बुद्धि होता है, इडियट होता है। इन बालकों को पूर्णतः निर्भर बालक, टोटली डिपेंडेंट चिल्ड्रन कहा जाता है, क्योंकि ये पूरी तरह से दूसरों पर निर्भर होते हैं। ये अपने दैनिक कार्य नहीं कर पाते हैं, ये किसी न किसी दुर्घटना का भी शिकार हो सकते हैं। इस वजह से इन्हीं इनकी हमें देखरेख करनी पड़ती है, निगरानी में रखना पड़ता है। ये जो बालक होते हैं ये जल्दी से दुर्घटना का शिकार हो जाते हैं। बाहर सड़क पर जाते हैं तो एक्सीडेंट हो सकता है, छत पर जाते हैं हाँ तो नीचे गिर सकते हैं, बिजली के सॉकेट होते हैं वहाँ पर इनका हाथ लग सकता है। इस तरह से कोई मशीन चल रही है तो वहाँ पर एक्सीडेंट का शिकार हो सकते हैं। इनकी हमें निरंतर देखरेख करनी पड़ती है इन बालकों को, इस वजह से हम पूर्णतः निर्भर बालक बोलते हैं, टोटली डिपेंडेंट चिल्ड्रन।
अब आपको पता चल गया मंदबुद्धि बालक तीन प्रकार के होते हैं, एजुकेटेबल, ट्रेनेबल, टोटली डिपेंडेंट। ये नाम आपके पेपर में आते हैं, इंपॉर्टेंट है और अच्छे हैं, आसानी से आप समझ सकते हैं। अब बात करते हैं इन बालकों की समस्याएं। तो ये मंदबुद्धि बालक होते हैं, देखो इनकी बुद्धि का कम विकास होता है और इन्हें रहना पड़ता है सामान्य बालकों के साथ। चूंकि इन बालकों का बुद्धि का कम विकास होता है लेकिन इन्हें सामान्य बालकों के साथ रहना पड़ता है, इस वजह से इन्हें विभिन्न स्थितियों में समायोजन करना पड़ता है, जिसमें इन्हें बहुत सारी समस्याएं आती हैं। ये समस्याएं इस प्रकार हैं। ये शॉर्ट क्वेश्चन में आता है, शॉर्ट में आएगा आपका। तो आप इस तरह से दो तीन लाइन लिखकर ये हेडिंग लिख सकते हैं और छः हेडिंग है, शॉर्ट में हेडिंग काफ़ी हो जाती है छः। अब इसके बारे में हम पढ़ते हैं कि इन बालकों की समस्याएं क्या क्या होती हैं। सबसे पहली होती है परिवार में समायोजन की समस्या। अब ये बच्चे अपने परिवार में समायोजन नहीं कर पाते क्योंकि माता पिता इस बात को यकीन नहीं करना चाहते उनका बच्चा मंदबुद्धि है या पागल है। वे यही मानते हैं कि हमारा बच्चा अभी भोला है लेकिन जैसे बड़ा होगा ठीक हो जाएगा। तो इस वजह से ही अपने बच्चे की ट्रेनिंग शुरू करते हैं, डांटने लगते हैं तो वगैरह वगैरह, जिस वजह से इस बच्चे को परिवार में जो माहौल मिलना चाहिए था वो नहीं मिलता और यह बच्चा अपने परिवार में अपना समायोजन नहीं कर पाता। बच्चे के माता पिता को यह विश्वास दिलाना अत्यावश्यक होता है कि उनका बच्चा मंदबुद्धि है। यदि ऐसा नहीं किया जाता तो वे अपने बच्चे से उच्च आकांक्षाएं रखते हैं, लेकिन कुछ समय बाद जब उन्हें बच्चे की असफलताओं के बारे में पता चलता है और उन्हें निराशा होती है तो वे अपने बच्चे के साथ जो व्यवहार करते हैं वो सही नहीं करते हैं। इसके अलावा परिवार के अन्य सदस्यों का व्यवहार भी ठीक नहीं रहता फिर उस बच्चे के साथ, इस वजह से बच्चा परिवार में कुसमायोजित हो जाता है। ठीक इसी प्रकार हमारा स्कूल में समायोजन होता है क्योंकि उस बच्चे को स्कूल में भी समायोजन करना होता है। समायोजन हमारा होता है एडजस्टमेंट करना, अप, अपने आप को माहौल के अनुसार ढालना। वह बच्चा स्कूल में जाता है तो शिक्षक पढ़ाते हैं, शिक्षक तीन चार बार किसी बात को बताता है लेकिन ये बच्चे नहीं समझ पाते तो टीचर डांट देते हैं। इनके आसपास के बच्चे इनका उपहास मजाक बनाने लगते हैं, चिढ़ाने लगते हैं इन्हें। तो इस वजह से इन बच्चों को विद्यालय में भी समायोजन की समस्या आती है। कई बार मंदबुद्धि बालकों को स्कूल और कक्षाओं में अध्यापक के असहानुभूतिपूर्ण व्यवहार का सामना करना पड़ता है। ऐसे बालक कक्षा में अध्यापकों की सामान्य विधियों के द्वारा कुछ भी सीखने में असमर्थ होते हैं, जिसके परिणाम स्वरूप उन्हें अध्यापक की डांट सुननी पड़ती है। कई बार तो उन्हें दंड भी दिया जाता है, इसलिए उन्हें स्कूल से घृणा होने लगती है और शिक्षकों के साथ साथ अन्य छात्रों के साथ भी उन्हें समायोजन में समस्या होती है। समाज में समायोजन की समस्या वही बात हो जाती है, वे समाज में भी अपना समायोजन नहीं कर पाते क्योंकि दूसरे बच्चों के साथ खेलते हैं, वहाँ पर उनका जो व्यवहार है वह सही नहीं रहता है। दूसरे परिवार में जाते हैं तो वहाँ पर उनका व्यवहार सही नहीं रहता, तो वहाँ पर भी उसके साथ भेदभाव किया जाता है, चिढ़ाया जाता है, उपवास बनाया जाता है ऐसे बालक का, तो उस बालक का समायोजन वहाँ पर भी सही नहीं रहता।
समाज के अन्य वर्ग के लोग भी मंदबुद्धि बालकों को हीन भावना से देखते हैं इस तथा इनसे मेलजोल बढ़ाना पसंद नहीं करते। परिणाम स्वरूप इनमें हीन भावना पैदा होने लगती है, जिससे समाज के अन्य सदस्यों के समान वे समाज को अपने सम, अपने आप को समाज में समायोजित नहीं कर पाते। इसी कारण इनका सामाजिक विकास भी सामान्य रूप से नहीं हो पाता। संवेगात्मक समस्याएं, इमोशनल प्रॉब्लम्स। संवेग मतलब संवेगात्मक रूप से भी ये सही नहीं रहते, विकसित नहीं रहते, कभी जल्दी गुस्सा हो जाते हैं, डरे हुए रहते हैं, जल्दी से रोने लगते हैं, कोई भी इन्हें कुछ कह दें रोने लगते हैं, डर जाते हैं। तो ऐसा होता है इनके साथ, समायोजित नहीं कर पाते हैं अपने आप को संवेगात्मक रूप से भी। घर, स्कूल तथा समाज में उचित वातावरण न मिलने के कारण कुसमायोजित बालक संवेगात्मक रूप से परिपक्व नहीं हो पाते हैं। इनका संवेगात्मक नियंत्रण नहीं रहता और इसके लिए इन्हें प्रशिक्षण भी नहीं मिल पाता। अतः संवेगात्मक रूप से ही अपरिपक्व रह जाते हैं, छोटी छोटी बातों पर लड़ने लगते हैं, रोने लगते हैं, डरे हुए रहते हैं। इस तरह से आप ये चीज़ें यहाँ पर लिख सकते हैं। नेक्स्ट है हमारा विकास की समस्या, व्यवस्थित विकास की समस्या। इन बालकों का विकास भी सही नहीं हो पाता, क्योंकि जो विकास है हमारा मस्तिष्क से ही चलता है। हमारा दिमाग अगर सही है तो दिमाग हमारे शरीर को इंस्ट्रक्शन देता है कैसे बढ़ना है, क्या करना है। लेकिन अगर किसी बालक का दिमाग ही सही नहीं है, बुद्धि ही पूरी नहीं है उस बालक में, तो उस बालक का जो दूसरा विकास है, बाकी शारीरिक विकास, सामाजिक विकास, संवेगात्मक विकास, भाषाई विकास, वह भी अपरिपक्व ही रह जाता है, उसमें भी बाधा पहुंचती है। मस्तिष्क ही हमारे विकास की जड़ होता है। अगर बालकों के मस्तिष्क में ही विकास आ जाए तब बालकों का अन्य विकास भी उससे प्रभावित होता है। ऐसे बालक का भाषाई विकास, शारीरिक विकास, सामाजिक विकास आदि भी सही से नहीं हो पाता। जैसे इन बालकों के शरीर में विकृति आ जाती है, ये ठीक से चल नहीं पाते, बोल नहीं पाते आदि। ये बालक दैनिक सामान्य कार्य भी ठीक से नहीं कर पाते, जैसे ठीक से बात करना, ठीक से सुनना, बातचीत करना या ठीक से बैठना। इस प्रकार कहा जा सकता है कि इन बालकों की एक समस्या यह भी रहती है कि इनका व्यवस्थित विकास नहीं होता। दुर्घटना घटित होने की समस्या, यह बात मैं आपको बता चुका हूँ कि इन बालकों का दुर्घटना घटित होने का खतरा बना रहता है। जैसे सड़क से गाड़ियों से टकरा सकते हैं, विद्युत उपकरणों से झटका लग सकता है, सॉकेट वगैरह होता है, छत से गिरने की संभावना होती है। इस वजह से हम इन्हें देख रेख में रखते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं इनकी शिक्षक व्यवस्था। यह मैं आपको बता चुका हूँ विशिष्ट बालकों की जो मैंने क्लास ली थी आपकी, उसमें मैं ये सारे टॉपिक बता दिए थे। अब दोबारा एक बार हल्का सा बता देता हूँ क्योंकि ये वेरी शॉर्ट में आ जाता है। मंदबुद्धि बालकों की आप शिक्षक व्यवस्था कैसे करेंगे। सबसे पहले तो हम इसके लिए अलग से कक्षाएं शुरू करेंगे, मंदबुद्धि बच्चे के लिए अलग से कक्षाएं शुरू करेंगे या अलग से विशेष कक्षा में भेजेंगे। मंदबुद्धि बालकों के लिए स्पेशल स्कूल चल रहे हैं, उन स्कूल में हम इन्हें भेजेंगे। या फिर ऐसा हो सकता है अगर सामान्य स्कूल में ही मंदबुद्धि बच्चा कोई पढ़ रहा है आपकी क्लास में, उसके लिए आप अलग से कक्षाएं लेंगे, अपने ऑफिस में उसे ले जाकर अलग से बताएंगे। विशेष शिक्षण विधियाँ, सामान्य शिक्षण विधियों का प्रयोग मंदबुद्धि बच्चे के साथ हम नहीं करेंगे, अलग से शिक्षण विधियाँ लेकर आएंगे जिसमें यह बच्चा करके सीखे, क्योंकि यह बच्चा करके सीखता है। अलग से पाठ्यक्रम का निर्माण हम ऐसे बच्चे के लिए करेंगे क्योंकि जो पाठ्यक्रम सामान्य बच्चे के लिए है वह पाठ्यक्रम मंदबुद्धि बच्चे को समझ नहीं आता, उसके लेवल से वह बाहर का लगता है उसे। पाठ्य सहगामी क्रियाएं अपनी क्लासरूम में या अपने स्कूल में एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ का कंडक्ट भी हम कराएंगे, जिससे ऐसे बच्चे का कक्षा क्लासरूम में और विद्यालय में मन लगता है और वह उस वहाँ से भागता नहीं। समय सारणी, हम थोड़ा समय सारणी का भी ध्यान रखेंगे, क्योंकि इस प्रकार के जो बच्चे होते हैं उनका ध्यान एक जगह पर 10 से 15 मिनट के लिए बना रहता है, उसके बाद उनका ध्यान हट जाता है। तो हम जो अपनी क्लासेज लेंगे वे 10 से 15 मिनट के छोटे छोटे सेशन में लेंगे। स्कूल से भागने की इनकी प्रवृत्ति को हमें रोकना होता है, क्योंकि इनका समायोजन स्कूल में नहीं होता, सब बच्चे इनके साथ भेदभाव करते हैं, अपवास बनाते हैं इनका, इस वजह से स्कूल में भाग जाते स्कूल से भाग जाते हैं, तो उसको भी हमें रोकना होता है। समायोजन में सहायता, हमें इनकी समायोजन में सहायता करनी होती है, दूसरे बच्चों को बताना पड़ता है कि यह बच्चे इस प्रकार का, इसके साथ ऐसा व्यवहार कीजिए। थोड़ा इस बालक को भी, मंदबुद्धि बालक होते हैं, उनके साथ भी बातचीत करनी पड़ती है हमें। व्यक्तिगत व्यवहार में सुधार, हमें अपने व्यवहार को भी, अपने दृष्टिकोण को बदलना पड़ता है। मान लेते हैं एक शिक्षक है, तीन चार बार एक टॉपिक शिक्षक ने एक मंदबुद्धि बालक को बताया, लेकिन मंदबुद्धि बच्चे की समझ में ही नहीं आया, तो वह उसे डांटेगा, सजा देगा। तो एक जो टीचर का व्यक्तिगत व्यवहार है उसमें उसे सुधार करना होगा। प्रेरणा में प्रोत्साहन प्रदान करना, हमें इन्हें बार बार प्रेरित करना पड़ता है और बार बार मोटिवेट करना पड़ता है, प्रोत्साहन प्रदान करता है हमें, प्रदान करना पड़ता है हमें इन्हें, जिससे कि ये पढ़ते रहें और पढ़ाई में अपना ध्यान बनाए रखें। इन बालकों का हमें व्यक्तिगत ध्यान रखना पड़ता है, अलग से इन पर फोकस करना पड़ता है कि कब क्या क्रियाएं कर रहे हैं, किस प्रकार इनकी शिक्षण प्रक्रिया चल रही है, क्या ये सीख रहे हैं, क्या नहीं सीख रहे, अलग से इनको ध्यान देना पड़ता है हमें इन पर, इनकी समस्याओं का अलग से समाधान करना पड़ता है। उद्योगों से जोड़ना, वही ट्रेनिंग देना इन्हें। ऐसे बालक शिक्षा तो प्राप्त नहीं कर पाते ज़्यादा, इस वजह से हम इन्हें कोशिश करते हैं किसी न किसी उद्योग से जोड़ दें, बिजनेस से, किसी व्यापार से जोड़ दें, जिससे कि अपना कोई छोटा मोटा काम करता रहे, अपना जीवन व्यतीत कर ले। समस्याओं का समाधान, इन बालकों की अपनी पर्सनल काफ़ी समस्याएं होती हैं, जैसे शरीर ठीक ठाक काम नहीं करता करता बोलने की समस्या होती है, आने जाने की समस्या होती है, तो उन समस्याओं का समाधान भी हमें किसी न किसी प्रकार करना होता है। ये हमारी शिक्षा व्यवस्था होती है मंदबुद्धि बच्चों की। अब एक बार आईक्यू लेवल देख लेते हैं, क्योंकि आपसे पेपर में पूछ लिया जाता है कि किस बालक का कितना आईक्यू होता है। हमने प्रतिभाशाली बालक के बारे में पढ़ लिया और मंदबुद्धि बालक के बारे में पढ़ लिया है। इसमें से अब आईक्यू लेवल का ये चार्ट है। प्रतिभाशाली बालक का जो आईक्यू होता है वो 110 या उससे अधिक होता है। सामान्य बालक का जो आईक्यू होता है वो 90 से 109 होता है। पिछड़े बालक का जो आईक्यू होता है वो 70 से 89 होता है। ये हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे पिछड़ा बालक। मंदबुद्धि बालक का जो आईक्यू होता है वो 0 से 69 होता है, हमने पढ़ लिया है। मंदबुद्धि बालक तीन प्रकार के होते हैं, मूर्ख बुद्धि का 50 टू 69 होता है, मूढ़ बुद्धि का 25 टू 49 होता है, जड़ बुद्धि का 0 टू 24 होता है। ये होता है हमारा आईक्यू। ये थोड़ा ऊपर नीचे आगे पीछे आपको मिल सकता है अलग अलग बुक्स में, कहीं कहीं पर आपको यहाँ पर 120 प्लस देखने को मिलेगा, कहीं कहीं पर आपको ये 90 टू 110 देखने को मिल सकता है, और ये आपको 70 से 90 देखने को मिल सकता है, या फिर 75 से 90 भी देखने को मिल सकता है।
ये आपको जीरो से सत्तर देखने को मिल सकता है या फिर जीरो से पिछहत्तर देखने को मिल सकता है। इस तरह से जो आईक्यू है वो हल्का फुल्का ऊपर नीचे होता रहता है। आपके पेपर में अगर पूछा जाता है कि सामान्य बालक का क्या आईक्यू होता है, कुछ भी लिख सकते हैं आप, नब्बे से एक सौ नौ, नब्बे से एक सौ दस, इस तरह से, कोई फर्क नहीं पड़ता, दोनों सही माने जाते हैं। ये आज की हमारी क्लास थी। I hope अब आप इसे समझ पाए होंगे। वीडियो अच्छी लगी हो आप इसे अपने बीएड ग्रुप में दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हैं। बीएड की सभी सब्जेक्ट की डेली क्लासेस लेने के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Till then bye bye, take care.